हम आपके पास आए हैं सबसे पहले शुक जताने के लिए जो हत्रस में लगभग सो से ज्यादा लोगों की मिलित्वी हुई है हम उनके परिवारों के प्रती उनके सज्जनों के प्रती अपनी सम्वीदना जताते हैं और आशा करते हैं कि जो गायल है वो जल से जल उनका इलाज हो वो स्वस्थ हो और हम सब ही इस वक्त यूपी और हत्रस के लोगों के साथ उनके दुख के घड़ी में उनके साथ खड़े हैं साथ ही दोस्तों में ये भी कहना चाहूँगा कि कल हमने एक बहुत दुखत नजारा सदन के अंदर देखा कॉंग्रेस पार्टी की मांग और विशेश रूप से अधर्णिय राहूल गांदी जी की मांग ये थी कि इस अठारवी लोकसभा सत्र में राश्रपती अभीवाशन पर मनिपूर के दोनों सांसद अपनी बात रखे और ये बार बार राहूल गांदी जी हमको कह रहे थे कि दोनों सांसदों को अपनी अपनी बातों रखने का अफसर मिलना चाहिए क्योंकि राहूल गांदी जी स्वय मनिपूर गए हैं उन्होंने मनिपूर में समाज के बीच में जो बटवारा हुआ है देखा है इसलिए राहूल गांदी जी जानते थे कि अगर हमने एक पक्ष को आवाज रखने का अफसर दिया और दूसरे पक्ष को आवाज रखने का अफसर नहीं दिया तो बहुत गलत सदेश सदन से मनिपूर के लोगों को जाता है ये बात राहूल गांदी जी बहुत खूबी से जानते थे और इसलिए हमारे पहले जो सांसद है मनिपूर के उन्होंने पहले दिन पर अपनी बात रखी जो शेहरी इलाका से आते हैं इनर मनिपूर से आते हैं इंफाल से आते हैं और कल हम चाहते थे जो हमारी पहाड़ी शेत्रों जो है मनिपूर का आउटर मनिपूर के जो सांसदे अल्फरेड वो अपनी बात रखे लेकिन अफसोस कि जहां पर हमारी समवेदना मनिपूर के साथ है प्रधान मंत्री मोदी जी अपने सामने मनिपूर की व्यथा नहीं सुनना चाते थे हमारी मंक्स पर्ष थी कि हमें पता है कि प्रधान मंत्री मोदी जी को चार बजे आना है उनको अपना भाशन देना है हमारी मंक इतना ही था कि आप बस दो मिनिट दो मिनिट आप हमारे मनिपूर के सांसद को अपनी व्यथा अपना पक्ष और मनिपूर में शांति और अमन की याचना व्यक्त करने का एक अफसर दे लेकिन अफसोस दो मिनिट नहीं मिला और दो घंटे हमें सुनने परे प्रधान मंत्री को जिस पर उन्होंने वही पुराने एलिगेशन वही पुराने आरोप कभी चुटकले कभी मजाक कभी तंच किया उन्होंने राजनीती को एकदम निम्नस्तर तक लेके गए और एक सांसद जो वहाँ पे चिला रहा था बोल रहा था कि मुझे बोलने दो उनकी बात सुनने का धैरिया उनके पास नहीं था सहनुबूती नहीं थी दिल में जगा नहीं थी और इसलिए उस शण में हमारे उत्तर पुर्वांचल के सांसद आपने पर देखा होगा कि उतर पूरवानचल के सबी सांसद हम वेल में आके मनीपूर के दो सांसद आए में उनके सात आया फिर मेरे साथ नागलैंट के सांसद आया मेरे साथ फिर मह घाले के सांसद आया और हम सभी ने एक दूस्त Radio के हाथ पकड़ कर हमने इंसाफ की गुजार लगाई हमने इंसाफ की गुजारिश की नियाई की गुजारिश की मनिपुर को नियाई दो मनिपुर की आवास सुनो हम जो उत्तर पुरवांच के सारे सांसत हम आगे और उसके पश्चात में धन्यवाद करना चाहूंगा कि हमारे इंडिया अलायंस के सांसद देश के हर कोने से उत्तर से लेके पस्चिम तक पस्चिम से लेके दक्षिन तक देश के हर कोने का इंडिया अलायंस का सांसद उत्तर पुर्वांचल के सांसदों के समर्थन में सब हम वेल में आके हम सभी ने नारा लगाया मनिपूर भार प्रधान मंत्री मोदी जी ने अपनी भाषन रखी लेकिन एक बार भी मनिपूर का बात उन्होंने नहीं उठाया। अंत में बस उतना ही कहा कि अगर आपको समय नहीं मिला तो आपको पार्टी को पूछना चाहिए। हम पार्टी से क्यों पूछे हम उनसे क्यों नहीं पूछे क्या यह प्रधान मंत्री मोदी जी का बड़पन नहीं होता कि अगर वो बैट जाते अगर वो एक विरोधी सांसोत को पानी का ग्लास दे सकते हैं तो एक विरोधी सांसोत जो मनिपूर से आता है उसकी दो मिनिट की बात सुनने का धहर्य क्यों नहीं है उनके पास बैठ जाते और मैं कहता हूं कि अगर वो बैठते बड़पन दिखाते और मनिपूर के सांसवत को दो मिनिट अपनी बात रखने देते तो एक बहुत अच्छा संदेश प्रधान मंत्री की तरफ से आज उत्तवत पुर्वांच को जाता मनिपूर को जाता तो मुझे लगता है कि प्रधान मंत्री मोदी जी सुनिश्चित यो सोच से योजना से मनिपूर को बार बार अपना पीठ दिखा रहे हैं मोहन भागवज जी ने भी मनिपूर का नाम अर्ज किया लेकिन मोहन भागवज जी की बात भी कल प्रधा के लिए प्रधानमंत्री मोधी वो अपने जित पर अड़े रहे 2 गंटे तक मनीपूर का संस चिलाते रहा और प्रधानमंत्री मोधी जीने विभिन प्रकार के राजनितिक आरोप और निम्निस्तर की राजनितिक भाशा का प्रयोग गा मुझे लगता है कि कल हमने एक एतिहासिक मौका हमने गवाया जब पूरा देश हम मनिपूर को एक संदेश देना चाते थे मैं दुबारा आभार प्रकट करता हूँ राहोल गांदी जी का जो पहले दिन से सम्वेदन शील थे पहले दिन से वो चाते थे कि दोनों अपना पक्ष रखे वो स्वयम खड़े होकर वो अध्यक्ष महोदय को गुजारिश कर रहे थे कि दोनों को अपना पक्ष रखने दे और फिर मैं उत्तर पुरवांचल के सांसदों को जो सब पहले वेल में आए और उसके पश्चाद जो हमारे विबिन हमारे देश के सांसद जो आए और मनिपूर का हमने साथ दिया मैं सब को अभार पकट करता हूँ क्योंकि हमने इंडिया लाइन्स ने हमने एक संदेश दिया कि मनिपूर भारत का अंग है और मनिपूर में जो अत्याचार हुआ है महिलाओं उपर, युवाओं उपर, छात्रों पर, बुजर्गों उपर वो उन अत्याचारों को हम भूले नहीं है और उनके हग की लड़ाई हम दड़ते रहेंगे मैं बस इतना ही बात कहना चाता था कि प्रधान मंत्री मोदी जी ने कल बहुत ही एक निश्टुर वेवाहार मनिपूर के प्रती दिखाया और बहुत अपने जित पड़ अड़े रहे जिसके कारण एक ऐसा वातावरन हुआ